हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Abid Akay and welcome to Techsore. अगर आप अपने कंप्यूटर या लैपटॉप में वायरलेस माउस कनेक्ट करना चाहते हैं, वो भी अपने कीबोर्ड की मदद से, तो वायरलेस माउस को अपने कंप्यूटर या लैपटॉप में कैसे कनेक्ट करें, चलिए यहाँ पर जानते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए, अभी हम कोई भी एरो यूज नहीं कर सकते हैं, यानी कोई भी एप्लीकेशन पे हम ओपन ही नहीं कर सकते हैं, ना सेटिंग ओपन कर सकते हैं, क्योंकि माउस तो हमारे पास है नहीं। तो हमें क्या करना है, अपने कीबोर्ड की मदद लेनी है। तो कीबोर्ड में सबसे पहले हमें ये विंडो बटन दबाना है। तो मैं विंडो बटन यहाँ पर जैसे ही दबाऊंगा, देखिए मैं विंडो बटन दबाता हूं, तो मैंने विंडो बटन जैसे ही दबाया ये पेज इस तरीके से ओपन हो गया। इसके बाद अब आपको अपने कीबोर्ड से एक और बटन यूज करना है, ये टैब का। अब आपको टैब दबाना है, ठीक है। जैसे ही मैं टैब दबाऊंगा तो ये ब्लैक कलर का जो ये राउंड है ये आ जाएगा आपके पीसी में। अब आपको यहां पर ये जो बटन होते हैं, इन बटन से राइट लेफ्ट कर लेना है। तो हमें वो बटन से सेटिंग पे आ जाना है, सेटिंग के ऊपर। तो हम ये सेटिंग पे आ गए, ठीक है। अब इंटर बटन दबाए, इंटर इंटर बटन जैसे दबाएंगे तो हम यहां पर पहुंच जाएंगे। इसके बाद आपको वापस से ये नीचे वाला जो बटन होता है, ये ये बटन दबा दबाकर नीचे ब्लूटूथ एंड डिवाइस में आना है और वापस से इंटर बटन पे क्लिक करना है। अब आप यहां पर पहुंच जाएंगे। तो अब आपको यहां पर आना है ऐड डिवाइस के ऑप्शन में। तो कैसे आएंगे, वापस से आपको टैब बटन का यूज करना पड़ेगा। तो मैं टैब बटन दबा लेता हूं, टैब देखिए ये यहां पर आ गया है। इसके बाद एक और टैब दबाऊंगा तो ये देखिए यहां पर आ गया है। एंड इसके बाद दबाते रहे दबाते रहे जब तक आप ये ब्लैक राउंड सर्कल चौकोन हिस्सा यहां पर ना पहुंच जाए, ठीक है। इसके बाद अब इस पे आप एंटर कर दें तो यहां पर आपको ब्लूटूथ दिख जाएगा, ठीक है। अब आपको क्या करना है, अपने माउस को ले लेना है और ऑन कर लेना है, यहां से पावर ऑन कर लेना है। देखिए हो सकता है आपके पास रिसीवर वाला माउस होगा या फिर मेरी तरह नॉन रिसीवर वाला माउस होगा। देखिए अगर आपका रिसीवर वाला माउस है तो वो ऑटोमेटिक कनेक्ट हो जाएगा आपके कंप्यूटर या लैपटॉप से, बट अगर वो एक नॉन रिसीवर वाला माउस है तो आपको ये तरीका अप्लाई करना ही होगा। तो आपको देखिए ये नॉन रिसीवर वाला माउस है मेरे पास, तो मैं इसे यहां से ऑन कर लूंगा। ये ऑन हो गया है। अब देखिए यहाँ पर कई लाइट, दो तीन लाइट दी होती है जो जलबुझ जलबुझ हो रही होती है। तो ये जो बटन होता है उनके नीचे, उसे देर तक आपको दबाए रखना है जब तक लाइट ब्लिंक ना करे तेज तेज। देखिए लाइट ब्लिंक करने लगी है। अब हमें आना है ब्लूटूथ में, ठीक है।
और इस पे इंटर करना है। इंटर करेंगे तो यहाँ पर सर्च करने लगा डिवाइस और ये देखिए माउस, माउस का आइकन आपको यहाँ पर दिख जाएगा और ये है मेरा माउस। तो मैं नीचे वाले बटन से, सॉरी, टैब का बटन दबाना है, टैब, टैब का बटन दबा, दबाना है तो इस तरीके से चौकोन आ जाएगा। अब नीचे वाला बटन दबाएं और ओके कर लें तो ये कनेक्ट होने लग जाएगा, कनेक्शन दिखा देगा। तो कुछ सेकंड वेट कर लें तो देखिए कनेक्ट हो गया है। अब ये माउस मैं यहाँ पर देखिए चलाता हूं, ये देखिए कर्सर आ गया है। तो इस तरीके से वायरलेस माउस को अपने कंप्यूटर या लैपटॉप में कनेक्ट कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं आप समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अपना बहुत ज्यादा ख्याल रखें। Bye bye.